नमस्कार दोस्तों, INDIAN JUDICIAL SERVICE में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पुलिस अधिनियम 1861 और पुलिस विनियमन एक्ट के तहत जो है MCQ करेंगे। इस वीडियो सीरीज़ में हम लोग अधिक से अधिक क्वेश्चनों को कवर करने की प्रयास करेंगे, जिसमें कि हम लोग आज की वीडियो में हम लोग 40 क्वेश्चनों को कवर करते हैं। चलिए समय न बर्बाद करते हुए जल्दी से इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पुलिस अधिनियम 1861 जो है कब पारित हुआ? तो पुलिस अधिनियम 1861, ये ऑप्शन सी यहाँ पे गलत है, यहाँ ऑप्शन बी करेक्ट है। 22 मार्च 1861 को पुलिस अधिनियम 1861 पास किया गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस अधिनियम बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो पुलिस अधिनियम बनाने का मुख्य उद्देश्य है, पहला, पुलिस को पुनर्गठित करना, अपराधों को रोकना तथा उसका पता लगाने के लिए उसे अधिक दक्ष बनाना। किसे दक्ष बनाना? पुलिस को। ऑप्शन सी, आपराधिक मामलों में अपराध से संबंधित साक्ष्य एकत्र करना। तो पुलिस का काम, ये तो मुख्य काम है साक्ष्य को एकत्र करना। और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री, पुलिस अधिनियम के अंतर्गत कुल कितनी धाराएँ हैं? तो पुलिस अधिनियम के अंतर्गत कुल सैंतालीस धाराएँ हैं। पुलिस अधिनियम के अंतर्गत ढोर शब्द, तो जो ढोर शब्द का तात्पर्य है सींगों वाले ढोर के अतिरिक्त, ढोर मतलब यहाँ पर जानवरों की बात की जा रही है, तो जिसमें जो है पहला ऑप्शन है यहाँ पर केवल हाथी और ऊंट, केवल घोड़ा, गधा और खच्चर। खच्चर भी घोड़े के, गधे की तरह ही एक जो है जानवर होता है जो पहाड़ों पर सामान ढोने, माल ढोने के काम आता है। ऑप्शन सी भेड़, बकरियां और सुअर, और उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर सींगों वाले ढोर के अतिरिक्त ढोर शब्द के अंतर्गत ये सभी जानवर भी आते हैं। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट here. अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस अधिनियम की धारा एक क्या परिभाषित नहीं करती है? तो इसमें पुलिस अधिनियम की धारा एक बल को परिभाषित करती है, व्यक्ति को परिभाषित करती है, संपत्ति को परिभाषित करती है। तो ये सारी चीज़ें परिभाषित करती है, इससे ऑप्शन डी या इसमें से कोई नहीं सही होगा। चलिए प्रश्न नंबर छः पे आते हैं। यहाँ पर पुलिस बल का गठन किया जाता है। तो पुलिस बल का जो गठन है वो धारा दो के तहत किया जाता है। तो बल का गठन जो है धारा दो में किया गया है। अब धारा सात क्या कहती है? धारा सात जो है अवर अधिकारियों की नियुक्ति और पदच्युति की बात करती है। और धारा छः, धारा छः यहाँ पर निरस्त कर दी गई है। धारा आठ जो है वो पुलिस अधिकारियों को प्रमाण पत्र की बात करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन, अवर पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति व पदच्युति इत्यादि की जाती है। तो इस बात पे हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि धारा सात जो है वो नियुक्ति तथा पदच्युति इत्यादि के बारे में बताती है। और धारा तीन क्या कहती है? धारा तीन राज्य सरकार में अधीन अधिक अधीक्षण निहित होना। तो राज्य जो पुलिस है वो राज्य सरकार में अधीक्षण निहित होती है, तो ये धारा तीन की बात करती है। धारा चार जो है वो महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक आदि के बारे में बात करती है। और धारा पाँच जो है पुलिस महानिदेशक एवं महानिरीक्षक की शक्तियाँ एवं शक्तियों का प्रयोग करने के बारे में धारा पाँच बात करती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर आठ, साधारणतः पुलिस जिलों में सर्वत्र पुलिस का प्रशासन निहित होता है। तो सर्वत्र पुलिस का निशान जो है प्रशासन निहित होता है पुलिस महानिदेशक एवं महानिरीक्षक में और सहायक निरीक्षक में, जिसे राज्य सरकार ठीक समझे। तो ऑप्शन ए करेक्ट है इस प्रश्न का, यानी साधारणतः पुलिस जिलों में जो सर्वत्र पुलिस का जो प्रशासन निहित होता है वो महानिदेशक तथा महानिरीक्षक में निहित होता है, परंतु अगर राज्य सरकार ठीक समझे तो यह सहायक महानिरीक्षक में भी सर्वत्र पुलिस का प्रशासन निहित कर सकती है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन ए, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का उत्तर होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर नौ, धारा सात के अधीन पुलिस बल के किसी सदस्य द्वारा कर्तव्य के निर्वहन में शिथिलता या उपेक्षावान या पद के निर्योग्य पाए जाने पर निम्न में से क्या दंड दिया जा सकेगा? तो हम लोग धारा सात के बारे में पहले ही बात कर चुके हैं कि धारा सात जो है वो अवर अधिकारियों की नियुक्ति तथा पदच्युति की बात करती है। तो यहाँ पर जो है उसमें से पदच्युति हो सकती है, निलंबन हो सकता है, पदावनत हो सकता है। तो उपयुक्त सभी आंसर होगा ऑप्शन डी। प्रश्न नंबर टेन, कर्तव्य का अवधा अवधानता व उपेक्षापूर्ण रीति से किए जाने पर निम्न में क्या दंड दिया जा सकता है? तो ऑप्शन ए यहाँ पर एक मास के वेतन तक के बराबर जुर्माना, तो यहाँ एक मास के वेतन तक का जुर्माना हो सकता है। ऑप्शन डी ड्रिक अतिरिक्त पहरा, अतिरिक्त पहरा व अतिभ्रम या पंद्रह दिनों तक के लिए क्वार्टर गार्ड यानी क्वार्टर परिरोध में जिसे क्वार्टर गार्ड कहा जाता है उसमें बंद किया जा सकता है। ऑप्शन सी विशिष्ट पद से हटाया जा सकता है, अगर कोई विशिष्ट पद दिया गया तो उसे हटाया जा सकता है। और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी, यानी एक मास का वेतन जुर्माने के तौर पे लिया जा सकता है, ड्रिल कराई जा सकती है, ड्रिक का यहाँ पे अतिरिक्त पहरा भी लगाया जा सकता है, अतिभ्रम तथा पंद्रह दिनों के लिए क्वार्टर गार्ड में बंद किया जा सकता है और विशिष्ट पद से हटाया जा सकता है। ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न प्रश्न संख्या ग्यारह, प्रत्येक पुलिस अधिकारी को प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। ऑप्शन ए राज्य सरकार द्वारा, ऑप्शन बी महानिरीक्षक या अन्य अधिकारी द्वारा जिसे महानिरीक्षक नियुक्त करे, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसमें जो है प्रत्येक पुलिस अधिकारी को प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। ऑप्शन बी here correct. Uttar Pradesh के महानिदेशक एवं महानिरीक्षक द्वारा पुलिस अधिकारियों को प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। प्रश्न नंबर बारह, पुलिस उत्तर प्रदेश अध्यादेश 2011 की धारा दो द्वारा निम्न किस पद का सृजन किया गया है? तो यहाँ पर धारा दो में नागरिक उड्डयन कार्मिक पुलिस बल जो है धारा दो में बात की गई है, धारा दो का में, तो धारा दो ए है यहाँ पर, जिसमें जो है नागरिक उड्डयन कार्मिक पुलिस बल होगा, तो इसमें ऑप्शन डी होगा नार, नागरिक उड्डयन कार्मिक पुलिस बल। तो धारा दो ए में 2001 के अध्यादेश द्वारा इस पद का सृजन किया गया है। ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। पुलिस बल के किसी सदस्य द्वारा पद त्याग करने के पूर्व सूचना देना होता है। तो यहाँ पर सूचना जो दी जाती है वो दो मास पूर्व सूचना देना जरूरी है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर चौदह, पुलिस अधिकारी अन्य नियोजन में नहीं लगेंगे, यानी पुलिस अधिकारी पुलिस की जॉब के दौरान किसी अन्य नियोजन में नहीं सम्मिलित होंगे, यह स्पष्ट प्रावधान है। तो यह स्पष्ट प्रावधान धारा दस में है। चलिए देखिए धारा नौ क्या कहती है। धारा नौ ये कहती है कि पुलिस अधिकारी बिना इजाज़त के जो है किसी भी तरह के कार्य में नहीं लग सकते हैं। धारा दस कहती है पुलिस अधिकारी द्वारा अन्य नियोजन में नहीं लगेंगे, और पुलिस अधिकारी जो ग्यारह धारा है वो निश्चित कर दी गई है। तो और इसमें जो है कोई नहीं, ऑप्शन डी, तो ऑप्शन बी करेक्ट हुआ यहाँ पर। प्रश्न नंबर पंद्रह पे आते हैं, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर पहला है महानिदेशक व महानिरीक्षक के नियम बनाने की शक्ति, तो ये धारा बारह में एकदम सही है। धारा बारह कहती है महानिदेशक व महानिरीक्षक के नियम बनाने की शक्ति का प्रावधान करती है। ऑप्शन बी पे आते हैं, व्यक्तिगत खर्च पर अतिरिक्त पुलिस अधिकारी की नियुक्ति, तो धारा तेरह अतिरिक्त पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की बात करती है, ये भी सही बात है। अगले ऑप्शन सी आते हैं, विक्षुब्ध या संकटपूर्ण जिले में अतिरिक्त पुलिस अधिकारी रखना, धारा पंद्रह, तो विक्षुब्ध एवं संकटपूर्ण जिले में अतिरिक्त पुलिस अधिकारी रखना धारा पंद्रह में है, तो ये भी ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, इसमें से कोई नहीं। अगले प्रश्न पे आते हैं, व्यक्तिगत व्यय पर नियुक्त पुलिस अधिकारी को प्रत्याहृत या पदमुक्त किया जा सकता है एक माह की सूचना पर, दो माह की सूचना पर, पंद्रह दिन की सूचना पर, एक सप्ताह की सूचना पर। तो ऑप्शन ए सही है, एक माह की सूचना पर।
नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह। विक्षुब्ध या संकटपूर्ण जिले में अतिरिक्त पुलिस बल की नियुक्ति का आर्थिक भार वाहन किया जाता है। तो पहली बात तो ये जो प्रावधान है विक्षुब्ध या अतिरिक्त जिले, संकटपूर्ण जिले में अतिरिक्त पुलिस की नियुक्ति, तो ये धारा धारा पंद्रह की बात करता है तथा इसका आर्थिक भार वाहन किया जाएगा। तो आर्थिक वाहन जो होगा, भार का जो वाहन किया जाएगा वो विक्षुब्ध व संकटपूर्ण घोषित क्षेत्र के निवासियों द्वारा किया जाएगा। तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा यहाँ पे। अगले प्रश्न पे आते हैं, विक्षुब्ध व संकटपूर्ण अधिसूचित क्षेत्रों में वहाँ के स्थानीय किसी व्यक्ति के दुराचार से हुई मृत्यु, घोर उपति या संपत्ति को क्षति के लिए पीड़ित व्यक्ति द्वारा प्रतिकर के लिए आवेदन किया जा सकेगा। तो सिविल न्यायालय में, जिला या उपखंड मजिस्ट्रेट के न्यायालय में, जिला पुलिस अधीक्षक के यहाँ, स्थानीय निकाय में। तो ये किया जाएगा जिला या उपखंड मजिस्ट्रेट के न्यायालय में। अगले प्रश्न पे आते हैं, विक्षुब्ध या संकटपूर्ण कृत्य से कारित क्षति के लिए प्रतिकर प्राप्ति हेतु आवेदन किया जाना चाहिए। तो ऐसा आवेदन कितने माह के अंदर करना चाहिए? तीन माह के अंदर किया जाना चाहिए, चार माह के अंदर किया जाना चाहिए, तीन सप्ताह के अंदर किया जाना चाहिए या पाँच सप्ताह के अंदर किया जाना चाहिए। तो ऐसा आवेदन जो है वो तीन माह के अंदर किया जाना चाहिए। और कहाँ करना चाहिए, इस प्रश्न को हम देख ही चुके, जिला या उपखंड मजिस्ट्रेट के न्यायालय में किया जाना चाहिए। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न बीस, विशेष पुलिस अधिकारी, यहाँ पर विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति हेतु पुलिस निरीक्षक निवेदन कर सकता है। तो जिला पुलिस अधीक्षक से, पुलिस महानिदेशक से, राज्य सरकार से, निकटतम मजिस्ट्रेट से। सो ऑप्शन डी करेक्ट यहाँ पे होगा, निकटतम मजिस्ट्रेट से इसके लिए निवेदन कर सकता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है विधि विरुद्ध जमाव या बलवा या शांति भंग होने की या ऐसी आशंका होने पर। ऑप्शन बी, शांति परिरक्षण के लिए सामान्यतया या नियोजित पुलिस बल अपर्याप्त होने पर। दोनों ही ऑप्शन सही प्रतीत होते हैं। ऑप्शन सी, जब विधि विरुद्ध जमाव ना हो, या ऑप्शन डी, उपरोक्त ए और बी दोनों। तो यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त ए और बी दोनों। एक बार फिर से हम ऑप्शन देख लेते हैं दोनों। तो विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है, कब की जाएगी? विधि विरुद्ध जमाव होने पर या बलवा या शांति भंग होने पर।
या ऐसी आशंका होने पर जिसमें विधि विरुद्ध जमाव हो रहा हो, बलवा होने या शांति भंग होने की आशंका हो, इन दोनों ही स्थितियों में विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। दूसरा है शांति परिरक्षण के लिए, यानी ये तो होने की संभावना या शांति परिरक्षण पहले से ही बनाने के लिए। सामान्यतः नियोजित पुलिस अधिक पुलिस बल अपर्याप्त होने पर, यानी शांति को मेंटेन करने के लिए जो नियोजित पुलिस लगी हुई है वो अपर्याप्त है, तो विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 22, विशेष पुलिस अधिकारी नियुक्त किए जाने के पश्चात तात्पर्य पर्याप्त प्रतिहेतु के बिना कर्तव्यों के पालन में कोई व्यक्ति उपेक्षा करता है तो उसकी प्रत्येक उपेक्षा पर जुर्माना किया जा सकेगा। तो ऐसा जुर्माना कितने रुपए होगा? पचास रुपये का जुर्माना किया जा सकेगा। जो भी व्यक्ति अपने कर्तव्य के पालन के लिए कोई व्यक्ति जो उपेक्षावान है और उपेक्षा करता है। अगला है प्रश्न नंबर तेईस, विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति के पश्चात उसके कार्यों द्वारा उपेक्षा होने पर जुर्माना अधिरोपित किया जा सकेगा। तो ऑप्शन ए पुलिस महानिदेशक या महानिरीक्षक द्वारा, राज्य द्वारा नियुक्त विशेष न्यायालय द्वारा, पुलिस अधीक्षक द्वारा या दोष सिद्धि के पश्चात मजिस्ट्रेट द्वारा। तो ऑप्शन सी होगा, दोष सिद्धि के पश्चात मजिस्ट्रेट द्वारा। अगले प्रश्न पे आते हैं, चौबीस प्रश्न नंबर, पुलिस अधिकारी सदैव कर्तव्य रूढ़ होंगे और जिले के किसी भी भाग में नियोजित किए जा सकेंगे, यह उपबंध किया गया है। तो यह उपबंध जो है वो धारा 22 में किया गया है। तो धारा 22 कहती है कि पुलिस अधिकारी जो होंगे वो सदैव कर्तव्य रूढ़ होंगे और जिले के किसी भी भाग में नियोजित किए जा सकेंगे। अब धारा 21 क्या कहती है? धारा 21 कहती है ग्राम पुलिस की बात करती है। ये जो है ग्राम पुलिस का जो है प्रावधान करती है आपकी धारा 21, ग्राम पुलिस। और धारा 22 जो है इसी की ये जो है पुलिस अधिकारी सदैव करते रूढ़ व जिले के किसी भी भाग में नियोजित किए जा सकेंगे। धारा 20 क्या कहती है? तो धारा 20 जो है वो ग्राम पुलिस व फोर्ट विलियम की प्रेसिडेंसी में पुलिस की चौकीदारी की बात करती है। हाँ, धारा 24 जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें पुलिस अधिकारी इतला इत्यादि कर सकेंगे। तो पुलिस अधिकारी जो होंगे वो धारा 24 के तहत इत्तला देंगे। किसको इत्तला देंगे? मजिस्ट्रेट को इत्तला देंगे। यहाँ पर यहाँ पर पुलिस अधिकारी जो होंगे मजिस्ट्रेट को इत्तला देंगे तथा मजिस्ट्रेट से मांग कर सकते हैं। किस चीज़ की मांग कर सकते हैं? सम्मन की मांग कर सकते हैं अगर उन्हें पर्याप्त लगता है, या वारंट की मांग कर सकते हैं। तो वारंट इत्यादि के लिए एप्लीकेशन मजिस्ट्रेट दे सकते हैं धारा 24 के तहत। और कौन मांगेगा इसको? पुलिस अधिकारी मांग कर सकता है धारा 24 में। तो ये प्रावधान दिए हुए थे इन सेक्शंस में। अगला आते हैं क्वेश्चन नंबर 25, ग्राम पुलिस अधिकारी की नियुक्ति से संबंधित प्रावधान है। तो हम पहले इस पे बात कर चुके हैं, ग्राम पुलिस किसमें दी हुई थी? धारा 21 में। तो धारा 21 इस बारे में बात करती है।
और धारा 22 हम लोग कर ही चुके हैं। धारा 27, धारा 27 कहती है यदि कोई दावेदार जो उपसंजात नहीं होता है तो संपत्ति का अधिग्रहण, अधि, अधि, अधिहरण कर लिया जाएगा। धारा 27 की बात ये करती है। धारा 30 क्या कहती है? धारा 30 कहती है लोक जमाव, जमावों और जुलूसों का विनियमन और उसके लिए अनुज्ञप्ति देने व आवेदन देने की बात को धारा 30 कहती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 26, निम्नलिखित में क्या पुलिस अधिकारी का कर्तव्य है? तो पुलिस अधिकारी के कर्तव्य की बात करते हैं इसमें। तो ऑप्शन ए, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी आदेशों एवं वारंटों। तो सक्षम अधिकारी के द्वारा आदेश और वारंट जो है हम लोग को कहाँ मिल रहे थे? पुलिस अधिकारी उस पर मांग कर रहा था, धारा 24 में मांग करता था। तो का सत्वर पालन व निष्पादन करना। ऑप्शन बी, लोक शांति को प्रभावित करने वाली गुप्त वार्ताओं का संग्रहण व सूचित करना, अपराधों व लोक न्यूसेंस के किए जाने का निवारण करना। ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 27, निम्न में क्या पुलिस अधिकारी का कर्तव्य नहीं है? तो यहाँ कर्तव्य नहीं की बात करते हैं। अपराधियों का पता लगाना, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्वेस्टिगेशन के तहत ही आ जाता है। ऑप्शन बी, उक्त व्यक्तियों को गिरफ्तार करना जिन्हें पकड़ने के लिए पर्याप्त आधार विद्यमान नहीं है। ये ऑप्शन नहीं हो सकता है क्योंकि पर-, पर्याप्त आधार विद्यमान होना चाहिए तभी पुलिस जो है किसी को पकड़ सकती है। सेक्शन 41 \crpc भी ऐसे ही कुछ प्रावधान करता है। ऑप्शन सी, किसी मदिरालय, जुआ घर या भ्रष्ट या उत्खनन व्यक्तियों के समागम के स्थलों में वारंट के बिना प्रवेश करना और उसका निरीक्षण करना, तो ये भी पुलिस का कार्य है। तो ये दोनों ही कार्य मिलते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन इसमें से कोई नहीं, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा, यानी उक्त व्यक्तियों को गिरफ्तार करना जिन्हें पकड़ने के लिए पर्याप्त आधार विद्यमान नहीं है, तो ये पुलिस अधिकारी का कर्तव्य नहीं है। तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन बी होगा यहाँ पे आंसर। अगले प्रश्न पे आते हैं, यदि, यदि कोई पुलिस अधिकारी अपने कर्तव्यों के प्रति उपेक्षा बरतने के लिए मजिस्ट्रेट के समक्ष दोष सिद्ध किया जाता है तो उसे दंडित किया जा सकता है। 3 माह के वेतन से अनाधिक राशि, 3 मास के की सक्षम कारावास, 3 मास का साधारण कारावास सहित, और विकल्प में चुनिए, विकल्प ऑप्शन ए, ए और बी दोनों सही, ऑप्शन बी, बी और सी दोनों, ऑप्शन सी ए बी सी और ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन ए और बी दोनों, यानी तीन माह के वेतन से अनधिक की राशि जुर्माने के तौर पर ली जाएगी और तीन माह का सक्षम कारावास मतलब सश्रम के कारावास लिया जा सकता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उनतीस, पुलिस अधिनियम अठारह सौ उन्नीस सौ पचासी के द्वारा निम्न में से कौन सी धारा जोड़ा गया है? तो धारा बत्तीस का जोड़ी गई है, तो इसमें जो है नई धारा जोड़ी गई है धारा बत्तीस का। तो धारा बत्तीस का किस बात की बात करती है? धारा बत्तीस का सामूहिक ड्रिल व सामूहिक प्रशिक्षण की बात करती है। तो ये धारा जो है उन्नीस सौ पचासी में पुलिस अधिनियम उत्तर प्रदेश संशोधन जोड़ी गई इसमें। अगला आते हैं प्रश्न नंबर तीस, निम्न में से कौन लोक जमावों व जुलूस का विनियमन और उसके लिए अनुज्ञप्ति देने के लिए अधिकृत नहीं है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर जिला पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी है यहाँ पे अपर जिला अधीक्षक, ऑप्शन सी है संयुक्त जिला अधीक्षक, इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर तीनों ही जो है प्राधिकृत हैं, जिला अधीक्षक भी है, अपर जिला अधीक्षक भी है और संयुक्त जिला अधीक्षक भी है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आंसर होगा, कौन अधिकृत नहीं है तो ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न इकतीस, जुलूस जमाव या जुलूस के लिए अनुज्ञप्ति प्राप्ति हेतु ऑप्शन ए मजिस्ट्रेट, जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन बी उपखंड मजिस्ट्रेट, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी उपखंड मजिस्ट्रेट। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न बत्तीस, मार्गों पर संगीत का विनियमन भी किया जा सकता है। तो संगीत का विनियमन किया जा सकता है धारा तीस सबसेक्शन वन के अंतर्गत, धारा तीस सबसेक्शन धारा बीस सबसेक्शन टू के अंतर्गत, धारा तीस सबसेक्शन फोर के अंतर्गत, धारा तीस सबसेक्शन फाइव के अंतर्गत। तो यहाँ पर धारा तीस सबसेक्शन फोर के अंतर्गत मार्गों में संगीत का विनियमन किया जा सकता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, अनुज्ञप्ति की शर्तों का अतिक्रमण करते हुए एकत्र जमाव व जुलूस माना जाएगा। तो ऐसा जमाव और जुलूस विधि विरुद्ध जमाव माना जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं चौंतीस, निम्न में क्या सुमेलित नहीं है? तो निम्न में पुलिस व्यवस्था बनाए रख रखेगी, सड़कों पर कतिपय अपराध के लिए दंड को रोकने के लिए पुलिस अधिकारी डायरी रखेंगे, इसमें से कोई नहीं। तो ये तीनों ही चीज़ें जो है वो यहाँ पर सुमेलित हैं, तो यहाँ पर इसमें से कोई नहीं ऑप्शन होगा। पुलिस पुलिस व्यवस्था भी बनाए रखेगी, पुलिस सड़कों पर कतिपय अपराध के लिए दंड भी देने के लिए, और जो है पुलिस यहाँ पर पुलिस अधिकारी डायरी रखेंगे। तो ये तीनों ही चीज़ें होंगी। अब आते हैं, सामूहिक ड्रिल या प्रशिक्षण को निष्पा निषिद्ध किया जा सकता है। तो सामूहिक ड्रिल या प्रशिक्षण को निषिद्ध किया जा सकता है ऑप्शन ए धारा बत्तीस के अधीन, ऑप्शन बी धारा बत्तीस का के अधीन, ऑप्शन सी धारा बत्तीस खा के अधीन, ऑप्शन डी धारा तैंतीस के अधीन। तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है, धारा बत्तीस का के अधीन सामूहिक ड्रिल व प्रशिक्षण को निषिद्ध किया जा सकता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस अधिनियम के अंतर्गत सामूहिक ड्रिल या प्रशिक्षण में निमित्त निम्न में से कौन शस्त्र नहीं है? तो लाठी डंडा ऑप्शन ए, ऑप्शन बी छड़ी, ऑप्शन सी बेलचा, ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं, ये सभी शस्त्र माने जाएंगे। इसके लिए अधिक विवरण के लिए हम लोग बत्तीस का में देख सकते हैं। तो बत्तीस क्या कहता है? अनुज्ञप्ति की शर्तें का अतिक्रमण तथा विधि विरुद्ध जमाव के संबंध में शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है। अगला आते हैं धारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, लोक सेवा अथवा लोक परिशांति के निमित्त धारा बत्तीस का के अधीन जारी निषेधाज्ञा सामान्यतया अधिकतम कितने माह तक लागू रह सकती है? तो ऑप्शन ए दो माह तक, ऑप्शन बी तीन माह तक, ऑप्शन सी पाँच माह तक, ऑप्शन डी छः माह तक। तो यहाँ पर निषेधाज्ञा जो होगी वो तीन माह तक रह सकती है, यानी ऑप्शन बी। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर अड़तीस, धारा बत्तीस का के अधीन जारी निषेधाज्ञा को राज्य सरकार कितने माह तक के लिए बढ़ा सकती है? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन ए तीन माह, ऑप्शन बी छः माह, ऑप्शन सी आवश्यकता अनुसार, ऑप्शन डी अनिश्चितकालीन के लिए। तो यहाँ पर राज्य सरकार जो है अधिकतम छः माह तक। आते हैं प्रश्न नंबर थर्टी नाइन पे, धारा बत्तीस का के अधीन कारित अपराध होगा। तो ये बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जिसकी व्याख्या जो है धारा बत्तीस खा के दो में दी गई है, जिसमें बताया गया है कि जो धारा बत्तीस का के अधीन जो अपराध हैं वो संज्ञेय अपराध होंगे। तो यहाँ पर जो है धारा बत्तीस का के अधीन अपराध जो है वो संज्ञेय अपराध में माने जाएंगे। सीआरपी, इसमें कहा गया है कि सीआरपी के प्रावधान होने के बावजूद भी ऐसे अपराध जो होंगे वो संज्ञेय प्रावधान, संज्ञेय अपराध ही माने जाएंगे। अगले लास्ट प्रश्न पे आते हैं इस वीडियो का।
धारा चौंतीस के अंतर्गत सड़कों पर कारित ऐसे अपराध जिनमें निवासियों या यात्रियों को बाधा या असुविधा, क्षोभ, जोखिम, संकट या नुकसान पहुंचता है के मजिस्ट्रेट के समक्ष दोष सिद्धि हो जाने पर अपराधी दंडित किया जा सकता है। पचास रुपये जुर्माना या आठ दिन का कारावास, पाँच सौ रुपये जुर्माना या अठारह दिन का कारावास। ऑप्शन सी एक हज़ार रुपये जुर्माना या एक माह का कारावास। ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आंसर होगा, पचास रुपये का जुर्माना तथा या आठ दिन का कारावास। एक बार प्रश्न फिर से दोहरा लेते हैं। धारा चौंतीस के अंतर्गत, तो धारा चौंतीस किस बात की बात करती है? धारा चौंतीस कहती है अन्य विधि के अधीन अभियोजन की शक्ति तथा धारा का, धारा चौंतीस का तथा धारा बत्तीस और चौंतीस के अधीन अपराधों का प्रशासन के बारे में बात करती है, ये प्रशमन की बात। तो इसमें धारा चौंतीस के अंतर्गत सड़कों पर कारित ऐसे अपराध जिससे निवासियों या यात्रियों को बाधा या असुविधा, क्षोभ, जोखिम, संकट या नुकसान पहुंचता है, तो मजिस्ट्रेट के समक्ष दोष सिद्ध हो जाने पर अपराधी को पचास रुपये जुर्माना या आठ दिन का कारावास की सज़ा दी जा सकती है। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं और अगले वीडियो में हम लोग चालीस से लेके इकतालीस से लेके अस्सी क्वेश्चन तक कवर करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हम लोग प्रयास करेंगे जल्दी से जल्दी जो है पुलिस रेगुलेशन और पुलिस अधिनियम के प्रश्नों को हम कवर कर सकें। Thank you for watching.